हाय फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम Ectocorpous Algae के बारे में आपको बताएंगे कि Ectocorpous Algae क्या होती है, Ectocorpous Algae जो है उसे किस ग्रुप में रखा गया है, किस क्लास में रखा गया है, उसके जनरल फीचर्स क्या हैं, जनरल फीचर जनरल फीचर्स के साथ साथ उसके थाइलस स्ट्रक्चर किस तरीके के हैं, उसका जो सेल का स्ट्रक्चर है वो किस तरीके का है, इन सब के बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे। इसके पिछले वीडियो में हमने आपको सारगासम एल्गी के बारे में बताया था, जिसमें हमने एक दो वीडियोज में उसको कवर किया था और उसमें हमने पूरी सारगासम के पूरी लाइफ साइकिल को कवर कर किया था। अगर वो वीडियोज आपने नहीं देखा है तो उसे आप ज़रूर देख लें, उसका लिंक आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एक सिस्टमेटिक वे में सब एल्गी जो हैं सबका जो है वीडियोज एक सिस्टमेटिक वे में रख रखा गया है। अगर हम एक्टोकार्पस की बात करें तो एक्टोकार्पस जो है वो फियोफाइसी क्लास का मेंबर है। फियोफाइसी में जो मैक्सिमम जो मेंबर रखे गए हैं वो ब्राउन एल्गी हैं, यानी कि जो एक्टोकार्पस जो है वह एक प्रकार का ब्राउन एल्गी है। अगर हम इसकी एक्टोकार्पस की बात करें तो अगर हम यहाँ पर देखें एक्टोकार्पस की, तो सबसे पहले अगर इसके हम सिस्टमेटिक पोजीशन की बात करें तो इसका क्लास जो है फियोफाइसी है, ऑर्डर जो है एक्टोपेरेल्स है, एक ऑर्डर जो इसका वह एक्टोकार्पेल्स है और फैमिली जो है वह एक्टोकार्पेसी है। अगर जीनस की बात करें तो वह एक्टोकार्पेल्स एक्टोकार्पस है। तो आपने देखा यहाँ जो क्लास है वह फियोफाइसी है, ऑर्डर जो है एक्टोकार्पेल्स है, फैमिली जो है वह एक्टोकार्पेसी है, जीनस जो है वह एक्टोकार्पस है। तो इस जीनस की बहुत सारी स्पीसीज हैं, कुछ इंडिया में स्पीसीज पाई जाती हैं, कुछ वर्ल्ड वाइड स्पीसीज डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। तो अगर हम कुछ इंडियन स्पीसीज की बात करें तो इन जैसे कुछ इंडियन स्पीसीज जो हैं, इंडियन स्पीसीज में एक्टोकार्पस कॉनिफेरस है, एक्टोकार्पस इंडिकस है, एक्टोकार्पस डर्मोनिमेटस है। तो ये कुछ इंडियन स्पीसीज हैं। तो अगर हम इस स्पीसीज के अलावा सबसे पहले अगर इसके हम कुछ जनरल फीचर्स की बात कर लें कि ये जो एल्गी है वह किस तरीके की कहाँ पर पाई जाती है, तो एक्टोकार्पस जो है वह जो है एक्टोकार्पस जो है वह एक फिलामेंटस ब्राउन एल्गी है, जो कि लगभग इसकी जो लंबाई होती है उस फिलामेंट की लंबाई लगभग थर्टी सेंटीमीटर होती है। तो ये जो एक्टोकार्पस एक प्रकार के फिलामेंटस एल्गा है और फिलामेंटस ब्राउन एल्गा बोलेंगे इसे, कि ये जो एक्टोकार्पस है वह एक फिलामेंटस ब्राउन एल्गा है जिसकी जो जिसके फिलामेंट की लंबाई लगभग थर्टी सेंटीमीटर होती है। और यह जो होता है यह जो होता है या किसी तालाब के या एक्टोकार्पस जो है इसकी मैक्सिमम स्पीसीज जो है वह लेटोरल और सब लेटोरल रीजन में पाई जाती हैं। तो जैसे मान लीजिए यह एक तालाब है तो इसका ये जो रीजन है ऊपर का रीजन ये लिटोरल रीजन है, जहाँ से पानी थोड़ा सा यहाँ का पोर्शन जहाँ से पानी थोड़ा कम होता है या इसका सब लिटोरल रीजन है। तो यहाँ पर ये जो एक्टोकार्पस है वह पाया जाता है। इस एल, यह जो एल्गी है, यह जो एल्गी है यह commonly Atlantic and Pacific coast के वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया में यह पाया जाता है अटलांटिक के। यानी कि अगर हम इसके मैप की बात करें तो यहाँ पर मैप में आप देखेंगे अटलांटिक का जो रीजन है, अटलांटिक का जो रीजन है यहाँ पर, यहाँ पर और इसके अलावा यहाँ पर ये जो रीजन है यहाँ पर देखने को मिलता है। तो यह इसका डिस्ट्रीब्यूशन है कि यह कहाँ पर पाया जाता है। इसके अलावा अगर हम इस एक्टोकार्पस की बात करें तो जो एक्टोकार्पस है मैक्सिमम जो होता है वह ईपीफाइट होता है। ईपीफाइट का मतलब जो होता है कि यह किसी प्लांट के ऊपर पाया जाता है और ऑन सी प्लांट यानी किसी प्लांट जो होते हैं उसमें ईपी फाइट के रूप में रहता है और अटैच टू रॉक सबस्ट्रेटम या किसी या रॉक सबस्ट्रेटम में यह चिपका रहता है। तो इसके अलावा यह जो होता है जो फिन्स होती है, मछलियों में जो फिन्स होती है उसमें भी यह पाया जाता है। यानी कि मछलियों की जो फिन्स होती है यानी कि फिश की जो फिन्स होती है वहाँ पर ये पाया जाता है, तो इसे हम लोग एपिजोइक भी बोलते हैं। तो इसके अलावा जो Ectocarpus coniferus and Ectocarpus brevitricholeus Ectocarpus brevi brevitriculatus जो है वह epiphyte on Fucus and Laminaria, Fucus और लेमिनेरिया के ऊपर यह स्पीसीज जो है वह एपीफाइटिक के रूप में रहती है। कुछ स्पीसीज जो हैं वह एपिजोइक भी होती हैं। देखिए ईपी का मतलब होता है एपीफाइट से रिलेटेड, एपी का मतलब होता है ऊपर, जोइक का मतलब एनिमल, यानी कि जो एक्टोकार्पस फैसिकुलेटस जो है वह एक ईपीजोइक के लिए है। ईपीजोइक का मतलब, ईपीजोइक का मतलब होता है ईपी का मतलब ऊपर और जोइक का मतलब एनिमल, या किसी एनिमल के ऊपर रहती है तो उसे हम लोग ईपीजोइक बोलेंगे, जो कि है Ectocarpus fasciculatus. Ectocarpus fasciculatus, fasciculatus जो है वह एक ईपीजोइक एल्गी है जो कि जो फिश होती है उसकी फिन्स पर यह पाई जाती है। इसके अलावा एक्टोकार्पस डर्मोनीमेटस जो है वह एक इंडो जो इंडोफाइटिक स्पीसीज है जो किसी प्लांट के अंदर पाई जाती है। और कुछ इंडियन स्पीसीज का नाम हमने आपको बताया एक्टोकार्पस कॉनिफेरस और एक्टोकार्पस इंडिकस, एक्टोकार्पस डर्मोनिमेटस, ये सब जो हैं ये कॉमन इंडियन स्पीसीज हैं। इसके अलावा अगर इसके हम कुछ और थाइलस स्ट्रक्चर की अगर इसके बाद हम बात करें तो थाइलस स्ट्रक्चर जो होता है इसका वह प्रोस्टेट होता है, राइजॉइडल होता है, इरेक्ट ब्रांच सिस्टम होता है। यानी प्रोस्टेट का मतलब ये होता है कि जैसे यहाँ पर अगर एक सीधी रेखा में पाया जाएगा लीनियर फॉर्म में तो उसे हम लोग प्रोस्टेट बोलेंगे। और इरेक्ट का मतलब होता है अगर लंबाई में पाया जाए, अगर इसकी लंबाई अगर बढ़ाई जाए, यानी इरेक्ट का मतलब होता है कि इसकी लंबाई में अगर परिवर्तन हो रहा है तो उसे हम लोग इरेक्ट बोलेंगे। और प्रोस्टेट का मतलब होता है लीनियर, यानी कि एक सीधी रेखा में हो तो, तो उसे हम लोग प्रोस्टेट बोलते हैं। इसके अलावा इसमें प्रोस्टेट सिस्टम भी पाया जाता है, creeping branch and attach to substratum, या क्रीपिंग ब्रांच होता है। क्रीपिंग का मतलब होता है ऐसे ज़मीन से बिल्कुल लगा हुआ, तो यह क्रीपिंग ब्रांच होता है। अटैच टू सबस्ट्रेटम या किसी सबस्ट्रेटम से अटैच रहता है। More develop in attach species than free floating species, यानी कि या मैक्सिमम डेवलप रहता है फ्री फ्लोटिंग स्पीसीज या आ, जो अटैच स्पीसीज रहती है इसमें। इसके अलावा इसमें कुछ इरेक्ट सिस्टम भी पाया जाता है जिसमें इरेगुलर और ब्रांच्ड, इरेगुलर ब्रांच्ड और filamentous several centimetre long and more siphonous one cell thickening. Irregular branch पाया जाता है, filamentous several and several centimetre long and monosiphonous, यानी कि इसमें एक साइफोन पाया जाता है, एक ही सेल की थिकनिंग होती है। कुछ से कुछ समय के बाद यह जो पॉलीसाइफोनस के कंडीशन शो करता है। देखिए मोनोसाइफोनस का मतलब होता है जिसमें एक साइफोन पाया जाए तो उसे मोनोसाइफोनस बोलते हैं, लेकिन कुछ टाइम के बाद यह पॉलीसाइफोनस कंडीशन को शो करता है, शो, शो करता है due to vertical division. Vertical division होने के बाद यह पॉलीसाइफोनस कंडीशन को शो करता है। इसके अलावा यह ट्राइकोथेलिक ग्रोथ को भी शो करता है, जैसे यह हाप्लॉइड और डायप्लॉइड जो रहते हैं वेजिटेटिव फेज में डिस्टिंक्ट होकर एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, लेकिन but filaments diploid phase is longer, लेकिन इसका फिलामेंट का जो डेप्लॉयड फेज जो रहता है वह लॉन्गर होता है। तो इसके बाद अगर इसके हम सेल स्ट्रक्चर की बात करें, Ectocorpus का जो सेल्स होता है वह यूनिन्यूक्लिएट होता है, यानी कि उसमें एक ही न्यूक्लियस पाया जाता है, सिलेंड्रिकल होता है, बेलनाकार होता है और रेक्टेंगुलर इन शेप का होता है। इसका सेल वॉल का जो आउटर रीजन जो रहता है वह जिलेटिनस और इनर जो रहता है वह सेलुलोज का बना रहता है। जिलेटिनस जो लेयर रहती है वह एल्जिन और फ्यूकोडिन से मिलकर बनी रहती है। तो जिलेटिनस लेयर जो रहती है वह एल्जिन और फ्यूको फ्यूकोडिन की मिलकर बनी रहती है। इसके अलावा इसका जो साइटोप्लाज्म होता है वह सेंटर में न्यूक्लियस इसका जो रहता है, सेंटर में न्यूक्लियस जो रहता है बहुत सारे क्रोमेटोफोर्स से, से मिलकर बना रहता है, जो कि डिस्क्वायर्ड होता है या फिर बैंड शेप का होता है। बैंड शेप का मतलब पट्टीनुमा संरचना होती है। Shaped vary according to the species, species के अनुसार इसका जो शेप रहता है वो वेरी करता है।
प्रत्येक क्रोमेटोफोर में एक प्रोजेक्टेड पायरोनाइड पाया जाता है और इसमें बहुत सारे पिगमेंट्स भी पाए जाते हैं, जैसे क्लोरोफिल ए, सी, कैरोटीन और जैंथोफिल, ये सब चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। तो यह एक छोटा सा वीडियो था जिसमें हमने आपको Ectocorpus के क्लासिफिकेशन, उसके थैलस स्ट्रक्चर और उसके सेल स्ट्रक्चर के बारे में बताया। आने वाली वीडियोज में इससे रिलेटेड और भी टॉपिक को हम कवर करेंगे। इसमें जो रिप्रोडक्शन के मेथड हैं और भी जो चीज़ें हैं आगे हम इसको कवर करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।